Hello friends, आप देख रहे हैं kriypstalk और आज हम रिव्यू करने वाले हैं एक अमेरिकन टीवी सीरीज की जिसका नाम है Legacies Season two. जी दोस्तों, ये एक अमेरिकन टीवी चैनल पे ही ब्रॉडकास्ट होती है जिसका नाम है the C W T V. So हो सकता है कि आप में से बहुत लोग इसका नाम सुने हो और बहुत लोग इसके दीवाने हो, क्योंकि ये बहुत ही धांसू धांसू टीवी सीरीज ब्रॉडकास्ट करती है। इसके कुछ सीरीज का नाम मैं रख दूं तो आप लोगों ने Arrow, Flash, Legends of Tomorrow, Vampire Diaries वगैरह देख रखा होगा। ये सारी की सारी सी डब्ल्यू टी वी ही देती है। सो, आज हम इसकी रिव्यू करेंगे क्योंकि मैंने इसे अभी अभी कंप्लीट किया है, आज ही ये पूरी खत्म हुई है। ये टोटल सोलह एपिसोड्स में आई थी और पर एपिसोड्स की लेंथ वही लगभग इकतालीस से बयालीस मिनट है। तो आप लोगों को इसे देखने के लिए अच्छा खासा समय देना पड़ेगा। और सबसे बड़ा बात दोस्तों, ये इंग्लिश में ही आती है, ये हिंदी में अवेलेबल नहीं है। सो आप लोग यहाँ पे निराश हो सकते हैं, लेकिन बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए आप इसके सबटाइटल्स को भी लगा सकते हैं। सो आप लोग इजीली इसे समझ पाएंगे। सो, यहाँ पे मैं इसकी पूरी कहानी तो नहीं सुना पाऊँगा क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी और आप लोग इतना देख भी नहीं पाएंगे, बीच में ही छोड़ देंगे। सो, मैं इसका थोड़ा बहुत सिनॉप्सिस दूंगा, कैसी लगी मुझे बताऊंगा और क्या है इसकी मेजर प्लॉट, ये सब मैं आपको बता दूंगा। सो, वीडियो को एंड तक देखिएगा और साथ ही आपसे निवेदन है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ऐसे और भी टीवी सीरीज का रिव्यू आप लोगों के लिए लेके आते रहूँगा हमेशा। सो चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है, लेगेसी सीजन वन अगर आप लोगों ने देख रखा है तो उसकी कहानी आप लोग जानते होंगे कहाँ पे वो खत्म हुई थी, वो भी सोलह एपिसोड्स में ही आई थी। तो जहाँ पे वो कहानी खत्म होती है ठीक उसके बाद से ये कहानी शुरू होती है। तो इसके अगर मेन किरदार का नाम रख दूँ, क्योंकि ये रखना बहुत ज़रूरी है ताकि आप लोगों को कहानी समझ में आए, तो मेन किरदार में होप माइकलसन है और उसका एक बॉयफ्रेंड होता है लैंडन, वो है सॉल्ट्समैन है। सॉल्ट्समैन की दो बेटियां हैं, लीजी और जोशी। एक दो सैल्वाटोर स्कूल के स्टूडेंट्स और हैं जो कि एम जी हो गया, केलब हो गया और भी एक दो हैं। तो दोस्तों बस यही लोगों के बीच इर्द गिर्द पूरी कहानी घूमती है। तो अगर आप लोग वैम्पायर डायरीज के फैन हैं, सो लेगेसीज जो है पूरी उसकी स्पिन ऑफ है। वैम्पायर डायरी के बाद एक और टीवी सीरीज आई थी जिसका नाम था the originals. सो ये ओरिजिनल्स के बाद ये लेगेसीज लेके आए, अभी इसकी सेकंड सीजन चल रही है। वैम्पायर डायरीज तो वैसे बहुत पुरानी हो गई, फिर उसके बाद the originals भी आई, वो भी काफ़ी पुरानी हो गई। सो ये लेगेसीज अभी नहीं है, उसकी स्पिन ऑफ है। सो इसे आप लोग ईजिली देख सकते हैं क्योंकि ज़्यादा पुराना भी नहीं हुआ है और टोटल अभी तक इसके बत्तीस एपिसोड्स हैं। अगर आप लोग वैम्पायर वगैरह के दीवाने हैं, ट्विलाइट्स मूवी देख रखे हैं और ढूंढ रहे हैं कि ये वैम्पायर वेयरवुल्फ का कहानी दिखे, तो पूरी तरह से love romantic super natural fantasy वाली टीवी सीरीज है। सो आप इसे देख के काफ़ी इंजॉय करेंगे। तो कहानी देख लेते हैं दोस्तों। तो कहानी शुरू होती है जैसा कि सीजन वन के लास्ट जब हुआ था तो वहाँ पे दिखाया था होप माइकलसन पूरी तरह से मैलीबोर्ड के जाल में फंस चुकी होती है और ये कैसे तैसे करके वहाँ से निकल तो जाती है, लेकिन जब ये बाहर आती है तो इसका एग्जिस्टेंस दुनिया से ख़त्म हो चुका है। कोई इसको नहीं पहचानता ये क्या है, कहाँ से आई है, कोई कुछ भी नहीं जानता। लेकिन धीरे धीरे सब कुछ नॉर्मल होने लगता है।
ये अपना जाके बात बताती है सॉल्ट्समैन से। सॉल्ट्समैन भरोसा करता है कि मैं भी ये सही बोल रही हूँ। ये बोलती है कि मेलीबोर के कारण ऐसा हुआ है, आप लोगों के दिमाग में जो भी मेमोरीज था सारे कुछ इरेज कर दिया है मेलीबोर ने। सल्वाटोर स्कूल का जो भी स्टूडेंट्स थे ये लोग सभी मिक्सअप हैं। कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे वैम्पायर हैं, कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे विच हैं, कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे वेयरवुल्फ हैं। तो कहानी ऐसे ही आगे जाती है। कहानी में धीरे धीरे लीजी को सब कुछ रिमेंबर होने लगता है। में लीजी को सब कुछ याद आ जाता है। अब इसे कैसे याद आता है ये सब के लिए आपको ये पूरी एपिसोड्स निकालनी पड़ेगी। सो लीजी यहाँ पे समझ जाती है कि हाँ ये हमारी दोस्त है और ये लैंडन से प्यार करती है और ये लैंडन इसका बॉयफ्रेंड है ना कि जोशी का। और यहाँ पे ये दिखा रहा होता है कि जोशी और लैंडन काफ़ी क्लोज आ चुके हैं और ये लोग एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं। जोशी इतनी ज़्यादा मतलब जेलस फील करती है अगर लैंडन को कोई दूसरी लड़की लाइन मारती है या उसे प्यार का प्रपोजल देती है, सो इसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता और वो इसका बुरा हाल कर देती है। अब कहानी ऐसे ही आगे बढ़ती है। जब इसे सब कुछ याद आ जाता है तो यहाँ पे लीजी और होप एक हो जाते हैं और ये लोग प्लान बनाते हैं कि कैसे अब अपना एग्जिस्टेंस यहाँ पे प्रेजेंट किया जाए कि सभी लोगों को याद आ सके कि मेरा भी एग्जिस्टेंस यहीं पे है, मैं यहीं की हूँ। तो धीरे धीरे जब एपिसोड्स बाई एपिसोड्स आगे बढ़ने लगती है सो सब कुछ क्लियर होने लगता है। बाद में जोशी को भी सब कुछ याद आ जाता है और जोशी कुछ ऐसा स्पेल छोड़ती है पूरे दुनिया में जिससे जितने भी लोग जानते हैं होप के बारे में, ये सारा लोगों के दिमाग में होप का प्रीवियस लाइफ याद आ जाता है और ये लोगों के दिमाग में एग्जिस्ट करने लगती है अब होप। अब फाइनली होप अब दुनिया में एग्जिस्ट कर चुकी है। लंदन को भी याद आ गया है कि होप मेरी गर्लफ्रेंड थी। अब यहाँ पे जोशी से यह प्यार करता है तो इसे अब छोड़ने में इसको अच्छा नहीं लगता, इसे नहीं चाहता कि मैं ब्रेकअप करूँ, लेकिन ना चाहते हुए भी इसे इसे ब्रेकअप करना पड़ता है। फिर इसके बाद लैंडन और होप का प्यार वाला सीन शुरू हो जाता है। बाद में ब्लैक मैजिक इतना ज़्यादा हावी हो जाता है जोशी के ऊपर कि जोशी पूरी तरह से ब्लैक मैजिक के कैप्चर में आ जाती है। और ब्लैक मैजिक वाली जो जोशी होती है वो बहुत ही खतरनाक होती है, वो किसी को पहचानती नहीं है, वो हार्म पहुंचाती है हर किसी को। जो ब्लैक मैजिक वाली जोशी होती है ये जाके मिल जाती है नेक्रोमेंसर से और नेक्रोमेंसर इससे बहुत ही बुरा बुरा काम भी करवा रहा होता है, लेकिन ये उसकी पपेट्स नहीं होती, ये बल्कि नेक्रोमेंसर को पपेट बना देती है, क्योंकि ये उतनी ज़्यादा पावरफुल हो चुकी है कि नेक्रोमेंसर को भी कुछ नहीं समझती है। बोलती है कि मैं तुम्हारी कोई पपेट नहीं हूँ कि तुम्हारे कहने के मुताबिक मैं कोई काम करूँगी, मैं जो बोलूँगी उसे तुम्हें मानना पड़ेगा। सो ऐसा ही कहानी आता है, कहानी आगे जाते हैं। कहानी आगे दिखा रहा होता है दोस्तों कि अब नेक्रोमेंसर भी काफ़ी गुस्सा हो जाता है और कहानी के एंड में हमें यह दिखाता है कि नेक्रोमेंसर सॉल्ट्समैन को और होप को ये बात बता देता है और सब कुछ क्लियर हो जाता है कि जोशी अब पूरी तरह से बदल चुकी है, अब जोशी जोशी नहीं रही, ये ब्लैक मैजिक उस पर कैप्चर कर चुका है। अब लीजी को जोशी मारना चाहती है क्योंकि अब इसे मार के उसका भी जो भी शक्ति है इसे अपने में मर्ज करना चाहती है।
सो ये लोग ऐसा एक प्लान बनाते हैं जिसमें कि लीजी को मार के दिखा देते हैं, लेकिन लीजी यहाँ पे बच जाती है और लीजी का फ्यूनरल वगैरह कराते हैं। लेकिन यहाँ पे जोशी को पूर्ण रूप से विश्वास नहीं होता है कि लीजी मर चुकी है, क्योंकि इसे अंदर से फील नहीं होता है कि लीजी मेरे अंदर है। सो यहाँ पे इसके अंदर जो मर्ज होने वाला, तो यहाँ पे होप एक ऐसा स्पेल का यूज करती है जिसके थ्रू ये जोशी का माइंड में चली गई है और बाहर जो लीजी रहती है वो होप बन जाती है, बाहर होप बन के ये घूमती रहती है, सबके सामने मिलती जुलती है, ताकि सबको लगे कि लीजी मर चुकी है और होप ही हूँ मैं। अब होप जब जोशी का माइंड के अंदर जाती है तो इसके अंदर काफ़ी कुछ कारनामा ये देखती है कि यहाँ पे पूरा ब्लैक मैजिक कैप्चर किया हुआ है, जो असली जोशी थी यहाँ पे ये बेहोश पड़ी है, तो इसको ये कैसे कैसे करके जगाती है। फिर इसके बाद ये दिखाता है कि जोशी यहाँ पे जग जाती है और यह अपना बदला लेती है, ब्लैक मैजिक को मार देती है और यहाँ पे जोशी अच्छी बन जाती है और जोशी फाइनली बाहर रिकवर होकर आ जाती है। जब एंडिंग दिखा रहा होता है दोस्तों तो लैंडन भी अभी तक बेहोश पड़ा है, इसे अभी तक होश नहीं आया है और होप भी अभी तक उसके माइंड से बाहर नहीं आ पाई है, जबकि होप को बाहर आ जाना चाहिए था। और कहानी यहाँ पे सीजन टू की एंड हो जाती है। तो सीजन थ्री में क्या दिखाएगा, बस कहानी यहीं से शुरू करेगा सीजन थ्री में। अब बात कर ले, इसमें कुछ सपोर्टिंग एक्टर्स और भी आए हैं, जैसे कि सॉल्ट्समैन के स्कूल के कुछ पुराने स्टूडेंट्स का अपीयरिंग होता है यहाँ पे, जो कि बहुत ही खतरनाक होते हैं। ये लोग पहले बहुत ही बुरा काम किए थे, जिसके कारण सॉल्ट्समैन ने इनको किसी दूसरी जगह भेज दिया था या किसी हेल में इनको कैद कर दिया था, लेकिन वो लोग वहाँ से निकल के आ चुके हैं। अब ये इस दुनिया में आकर सॉल्ट्समैन से बदला लेना चाहते हैं, जिसमें से तीन लोग अच्छे हो जाते हैं, एक को सॉल्ट्समैन मार देता है। फिर उसके बाद एक दो और कहानी दिखा रहा होता है। नेक्रोमेंसर का कुछ पावर ऐसा होता है कि यह मरा आदमी को जिंदा कर देता है और जिंदा करने के बाद वो आदमी उसका पपेट बन जाता है। उस पपेट में ही एक लंदन का दोस्त भी होता है जो कि वेयरवुल्फ होता है। तो नेक्रोमेंसर जो बोलेगा उसे वही करना है, तो वही लंदन को मार देता है। और लंदन को यहाँ पे एबिलिटी है कि ये कभी मरेगा नहीं, ये इमॉर्टल है। लेकिन ये लैंडन यहाँ पे अभी तक अनकॉन्शियस स्टेट में है। और लास्ट में ये भी दिखाता है कि नेक्रोमेंसर जब सॉल्ट्समैन से और होप से ये मिल के जोशी को बाहर निकालने का प्लान बना रहा होता है। सो सॉल्ट्समैन ये बोलता है कि ठीक है ऐसा मैं करूंगा, लेकिन जो तुम्हारे जितने भी पपेट्स हैं इन सबको तुम फ्री कर दोगे। सो ऐसा होता है, ये लोग भी फाइनली फ्री हो जाते हैं। तो दोस्तों बस यही थी इसके सीजन में कहानी। अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर से कर दीजिएगा ताकि हमें सपोर्ट मिल सके आप लोगों का, और इसे आप शेयर भी कर सकते हैं। सो ऐसे ऐसे वीडियोज मैं आप लोगों के लिए लेके आते रहूँगा हमेशा। तो मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।